तो दोस्तों ये हमारे पास Samsung Galaxy S21 FE 5G और गाइस इस स्मार्टफोन को आपने जो बाय कर लिया है, लेकिन इसका कैमरा क्वालिटी आपको इतनी भी अच्छी नहीं मिलती जितना कि आपने एक्सपेक्ट किया था। तो गाइस इसके कुछ कैमरा सेटिंग्स होते हैं, you know tips and tricks जिसको फॉलो करना होता है, तब जाके आप इसके अंदर ढंग से फोटोज़ या तो वीडियोज़ वगैरह जो क्लिक कर सकते हो। You know यहाँ पे ट्रिपल कैम सेटअप है, लेकिन एक एक कैमरा किस तरीके से यूज़ करना है वो मैं आपको इस वीडियो में एक एक करके एक्सप्लेन करने वाला हूँ। यानी कि आपको जो ट्रिपल कैमरा सेटअप मिलता है वहीं से किस तरीके से किस कैमरे को यूज़ करते हुए आप अच्छी फोटोज़ या तो वीडियोग्राफी निकाल सकते हो, वो चीज़ मैं यहाँ पे आपको बताने जा रहा हूँ। यानी कि बात करें तो इस कैमरे के सारे सेटिंग्स मैं आपको बताने वाला हूँ इसी Samsung Galaxy S21 FE 5G के। तो प्लीज़ वीडियो को बिना स्किप के एंड तक देखे रहे और आप हमारे चैनल पे नए हो तो प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि ऐसे ही वीडियो में आप तक पहुँचाते रहे। हेलो वेलकम दोस्तों, मैं हूँ किशोर, आप देख रहे हो radhe bits. तो आइए चलिए देखते हैं। तो दोस्तों ये हमारे पास Samsung Galaxy S21 FE 5G। तो गाइस फर्स्ट ऑफ ऑल आपको अपना कैमरा लेंस जो है वो साफ़ कर लेना है किसी कॉटन कपड़े से। कभी कभार होता क्या है कि हमारे ऐसे फिंगरप्रिंट के निशान रह जाते हैं, उसकी वजह से भी फोटोज़ क्लियर नहीं आती है। ये आपको फ्रंट एंड रियर दोनों कैमरास के अंदर काम करना है, यानी कि लेंस साफ कर लेने हैं। फिर गाइस लोग करते हैं कि ऐसे कैमरा ऐप ओपन किया और यहाँ पे फ़ोटोज़ क्लिक कर देते हैं। नो डाउट ऐसे फ़ोटो अच्छा ही आता है, बट यहाँ पे आप क्या कर सकते हो तो यहाँ पे आपको लॉन्ग टैप करना है एक्सपोजर पे। इवन ब्राइटनेस कम है तो ब्राइटनेस आप जो बढ़ाओ और ज़्यादा है तो कम कीजिए। ब्राइटनेस लेवल एडजस्ट करने के बाद फिर फ़ोटोज़ क्लिक कीजिए। तो यहाँ पे आप देख सकते हो फ़ोटोज़ का जो आउटपुट है वो डेफिनेटली बहुत ही सही है। यानी कि यहाँ पे आप फ़ोटोज़ देख रहे हो कितना सही से फ़ोटोज़ आ रहा है। और गाइज़ यहाँ पे ट्रिपल कैमरा सेटअप है, यानी कि एक एक करके मैं आपको बताऊंगा कि किस तरीके से यूज़ कर सकते हो। जस्ट एग्जांपल यहाँ पे जो अल्ट्रा wide कैमरा है वो आपको यूज़ करना है, तो यहाँ पे आप देख सकते हो 0.5, यानी कि यहाँ से आप जो वो अल्ट्रा wide शॉट्स ले सकते हो। यहाँ पे आप देख सकते हो पूरा आपको ऐसा ज़्यादा एरिया कैप्चर करना है तो उस केसेस में आप अल्ट्रा wide शॉट्स का यूज़ कर सकते हो। एक कैमरा जो आप इस तरीके से यूज़ करते हो और दूसरा कैमरा है जो ऑप्टिकल जूम, यानी कि यहाँ पे आप थ्री एक्स ऑप्टिकल जूम करके फ़ोटोज़ वगैरह जो क्लिक कर सकते हो। जैसे कि यहाँ पे आप क्लिक करते हो तो यहाँ पे आप देख सकते हो थ्री एक्स ऑप्टिकल जूम करने से जो फोटो क्वालिटी आती है वो भी डेफिनेटली बहुत ही सही आती है। यहाँ पे क्वालिटी आप देख सकते हो, पिक्सल्स जो यहाँ पे फटते नहीं है, क्लियर फोटोज़ देखने को मिल जाती है थ्री एक्स ऑप्टिकल जूम करते हो तो। और गाइज जैसे ही इस फ़ोन के अंदर आप पोर्ट्रेट पे टैप करते हो तो यहाँ पे पोर्ट्रेट में भी आपको थ्री एक्स ऑप्टिकल जूम का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। और यहाँ से आप जो इफेक्ट भी चेंज कर सकते हो, जैसे कि ब्लरिंग में आपको कौन सी कौन सी इफेक्ट चाहिए तो यहाँ पे वो सारे ऑप्शंस अवेलेबल है। आपको इनमें से जो इफेक्ट पसंद है आप सिंपली अप्लाई कर सकते हो। और आपको बैकग्राउंड कितना ब्लर रखना है वो भी यहाँ से जो एडजस्ट कर सकते हो।
और जैसे ही यहाँ पे आप फ़ोटोज़ क्लिक करते हो तो यहाँ पे आप देख सकते हो फ़ोटोज़ कुछ इस तरीके से आती है। और गाइज़ यहाँ पे बात करते हैं वीडियोग्राफी की, तो जैसे ही आप इस फ़ोन का क्या वीडियो ऐप ओपन करते हो तो यहाँ पे आपको जो ऑप्शंस देखने को मिल जाता है, यानी फोर के में आपको वीडियो शूट करना है तो यहाँ पे आप देख सकते हो अल्ट्रा एच डी करके एक ऑप्शंस है। यहाँ पे फोर के लिखा हुआ नहीं रहता है। Ultra H D sixty F P S पे जो वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हो फ्रंट एंड रियर दोनों कैमरे के अंदर। और यहाँ पे आप एच डी तक जो थर्टी एफ पी एस में वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हो, यानी कि फ़िलहाल आपको पता है कि फ्लिकर हो रहा था फोर के में, तो यहाँ पे कोई भी फ्लिकरिंग मुझे नहीं आ रहा है। इवन यहाँ पे आप वीडियोग्राफी के अंदर भी अल्ट्रा wide कैमरा का यूज़ कर सकते हो, थ्री एक्स ऑप्टिकल जूम कर सकते हो, वो सारे फीचर्स तो यहाँ पे है ही। और यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पे आपको सुपर स्टेडी मोड देखने को मिल जाता है, यानी कि आपका फ़ोन ऐसे आप भाग के वीडियोज़ वगैरह बना रहे हो तो वहीं पे स्टेबल आने वाला है। और गाइज़ यहाँ पे आप सिक्सटीन नाइन यानी कि जो स्क्रीन टू बॉडी रेशियो उसको भी आप चेंज कर सकते हो वीडियो के अंदर साइज। और गाइज़ यहाँ से आप फ्लैश लाइट ऑन ऑफ कर सकते हो वीडियो के अंदर। और यहाँ पे ये वाला ऑप्शंस भी अवेलेबल है जहाँ से आप अलग अलग फिल्टर्स वगैरह यूज़ कर सकते हो वीडियोज़ में। और यहाँ पे फेस ब्यूटी का भी यूज़ कर सकते हो वीडियो के अंदर। और गाइज़ जैसे ही मोड पे आप क्लिक करते हो तो यहाँ पे भी आपको काफ़ी सारे ऑप्शंस देखने को मिल जाते हैं, जैसे कि पोर्ट्रेट वीडियो, you know आपको सिनेमेटिक जैसा वीडियो शूट करना है इसी फ़ोन से तो वो भी आप यहाँ से कर सकते हो portrait video. Even dual video का भी ऑप्शंस अवेलेबल है, जैसे कि दोनों कैमराज एक साथ यहाँ पे आप यूज़ कर सकते हो कुछ इस तरीके से। तो आप चाहो तो ड्यूअल व्यू वीडियो भी यूज़ कर सकते हो। अगेन मोड पे हम क्लिक करते हैं तो यहाँ पे आपको काफ़ी सारे ऑप्शंस देखने को मिल जाते हैं, जैसे कि सुपर स्लो मोशन हो गया, स्लो मोशन हाइपर लैम्प हो गया, पैनोरामा नाइट है, यहाँ पे प्रो वीडियो है, Single Take फ़ोटोज़ है। और यहाँ पे आप ए आर जोन वगैरह यूज़ करना चाहो तो भी कर सकते हो। यहाँ पे आपको ऐसे अलग अलग इमोजीज देखने को मिल जाती है। और गाइस जैसे हम बैक आते हैं तो यहाँ पे फ़ोटोज़ के अंदर ऊपर की तरफ जो आपको आइकन मिल रही है उसकी मैं यहाँ पे आपको बात करूँ तो यहाँ से आप फ़ोटोज़ के अंदर फ़िल्टर्स लगा सकते हो, आपको जो फ़िल्टर्स पसंद है वो। और गाइज़ यहाँ पे प्लस का जो आइकन है वहीं से आप डाउनलोड फ़िल्टर भी कर सकते हो और यहाँ पे क्रिएट फ़िल्टर भी कर सकते हो, यानी कि आपको कैसा फ़िल्टर पसंद है वो ये सारी चीज़ यहाँ से एडजस्ट कर सकते हो। इवन यहाँ पे आपको फेस ब्यूटी रखना है तो भी रख सकते हो, ऑटो पे भी रख सकते हो, ऑन रख सकते हो, अदरवाइज़ खुद कस्टमाइज़ भी कर सकते हो। फिर गाइज़ यहाँ पे आपको एक ऐसा ऑप्शन देखने को मिल जाता है मोशन फोटोज़ ऑन। इसको इनेबल कर देने के बाद जो फोटोग्राफी आती है वो डेफिनेटली नेक्स्ट लेवल आती है। यहाँ पे आप लॉन्ग टैप करते हो ऐसे तो आपका वीडियो जो रिकॉर्ड होना स्टार्ट हो जाता है और यहाँ से आप लॉक भी कर सकते हो। और जैसे आप बैक आते हो तो यहाँ पे वीडियो रिकॉर्ड हो चुका है कंप्लीट। और यहाँ पे मोशन व्यू यानी कि यहाँ पे आप देख सकते हो मोशन व्यू के अंदर भी आपको कुछ ऑप्शंस देखने को मिल जाते हैं, जैसे कि वीडियो रिकॉर्ड होता है अलग अलग कंडीशन में। फिर गाइस जैसे ही आप बैक आते हो तो यहाँ पे फ़ोटोज़ की साइज़ यहाँ से एडजस्ट कर सकते हो, जैसे कि फुल रखना है, नाइन नाइन पॉइंट सिक्सटीन रखना है, वो ऑप्शंस देखने को मिल जाता है। इवन यहाँ पे आपको टाइमर वगैरह लगाना है तो भी लगा सकते हो। ग्रुप फोटोज़ ले रहे हो या तो सेल्फी ले रहे हो, उस केसेस में इसका यूज़ होता है। फ्लैश लाइट यहाँ से आप ऑन ऑफ कर सकते हो। और गाइस सेटिंग्स में जैसे ही जाते हो तो यहाँ पे भी आपको ढेर सारे ऑप्शंस देखने को मिल जाता है। यहाँ पे आप देख सकते हो स्वाइप शटर बटन, यानी कि यहाँ पे आप देख सकते हो ऐसे जस्ट स्वाइप करो और टेक बूस्टेड शॉट, यानी कि ऐसे शॉट्स आप चाहो तो यहाँ से ले सकते हो। इवन यहाँ पे वाटरमार्क के अंदर भी काफ़ी कुछ चेंज हो चुका है। पहले फ़ोटोज़ के ऊपर वाटरमार्क नहीं रहता था, नीचे की तरफ था, बट जो इसके अंदर वन you आई सिक्स है उसके अंदर ये फीचर्स भी अवेलेबल है। तो आप चाहो तो वाटरमार्क भी यहाँ पे कस्टमाइज़ कर सकते हो अपने मुताबिक। डेट एंड टाइम शो करना कर सकते हो। एडिट में जाके आप अपना नाम भी लिख सकते हो फ़ोटोज़ के अंदर। फिर गाइस जैसे ही आप बैक आते हो तो यहाँ पे आपको नीचे की तरफ एक ऑप्शन देखने को मिल जाता है ऑटो एच डी आर, यानी कि हाई हाई डायनामिक रेंज, और यहाँ पे है टेकिंग ऑटो फोकस। इन सभी चीज़ों को आप चाहो तो इनेबल कर सकते हो। वाइब्रेशन फीडबैक, यानी कि वाइब्रेशन होता है जब फोटोज़ वगैरह क्लिक करते हो उस केसेस में, तो वहीं से ये सारी चीज़ें एक्सेस कर सकते हो। और गाइस आपको लगता है कि आपने कैमरा सेटिंग्स जो ऐसे वैसे कर लिए हैं तो यहाँ से आप रीसेट ऑल सेटिंग्स भी कर सकते हो, यानी कि यहाँ पे क्लिक करने के बाद कैमरे के जितने भी सेटिंग्स थे वो सारे रीसेट हो चुके हैं। अभी गाइज कंपनी में से जैसा आप नया स्मार्टफोन लाए थे ठीक वैसा हो चुका है, सारे सेटिंग्स हमारे जो रीसेट हो चुके हैं। तो गाइज कुछ इस तरीके से आप इसका कैमरा ऐप जो यूज़ कर सकते हो और डेफिनेटली नो डाउट बहुत ही अच्छा कैमरा क्वालिटी देखने को मिल जाती है। खास करके इसका नाइट कैमरा आप यूज़ करते हो तो विदाउट फ्लैश भी डेफिनेटली बहुत ही सही फोटोज आती है। और ये जो मैंने आपको फीचर्स बताए वो आपको कैसे लगे और ये यूज़ करने के बाद आपकी फ़ोटोग्राफी कैसी आ रही कमेंट्स में ज़रूर से बताना। और गाइज़ मैंने इसका कैमरा टेस्ट भी किया है, वो वीडियो भी ज़रूर से चेकआउट कीजिएगा, यानी कि सभी फीचर्स को यूज़ करते हुए, तो उसमें आपको थोड़ा डिटेल में पता चलेगा कि ये सब फीचर्स यूज़ करने के बाद कैसा कैमरा क्वालिटी आती है। तो if guys कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी, अगर आपका कोई भी सुझाव हो तो नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। एंड अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लो, क्योंकि मैं रोजाना ऐसे ही वीडियो लेकर आता रहता हूँ। Thanks for watching this video. आज के इस वीडियो में इतने दोस्तों, thank you so much, bye bye friends.